दोस्तो नमस्कार मैं मन्नू भाई आपका इस वीडियो में स्वावत करता हूँ दोस्तो लंबे समय से रितिक रॉशन की मोस्ट अवेटिड मूवी सुपर थर्टी रिलीजी नहीं हो पा रही थी क्योंकि फिल्म पर कंगना नाम का एक काला साया पढ़ा हुआ था जब भी रितिक फिल्म रिलीज करने जाते उसी दिन कंगना अपनी फिल्म रिलीज करने का एलान कर देती और दोनों की फिल्मों के क्लैश के बहाने कंगना और उसकी बहन रंगोली दोनों मिलकर आओ बहन रितिक पर कीचड़ उच्छाने वाला खेल चुरू कर देती जिससे कंगना की फिल्म को भी पबली सीदी मिले खेर रितिक पहले अपनी फिल्म को कंगना की मनी करने का से बचा कर जैसे तैसे ले आए तो फिर कंगना दो बारा अपनी फिल्म मैंटल है क्या को भी उसी दिन रिलीज करने आ गई सेकों साल से ऐसा होता है कि जब भी कोई गरीव आगे बढ़ने की कोशिश करता है तो अमीर पूजीवादी लोग उसको दवाने की हर संबभ कोशिश करते है द्रोनाचारे भी बड़े घरों के बच्चों को ही धनुरविद्या सखाते थे वो भी गरीव एक लवी के टेलेंट को बरदाश्ट नहीं कर पाए तो उन्होंने गुरु दक्षिणा में एक लवी का उठा मांग कर उसकी धनुरविद्या को हमेशा के लिए खतम कर दिया ऐसे द्रोनाचारे दोस्तों जादा तरे स्कूल कॉलेज कोचिंगों में भरे पड़े हैं जिनने सिर्फ अमीरों के बच्चे ही पढ़ाने हैं क्योंकि माल तो वहीं से आना है ना इनको सिक्षक होने का सम्मान भी चाहिए और नोटों की मोटी मोटी गड्डियां भी चाहिए दोस्तों मुझे किसी फिल्म का डायलोग याद आ रहा है कि आज के दौर में एजुकेशन सबसे बड़ा धंदा है 100% प्रॉफिट विदाउट एनी गारंटी खेर दोस्तों एजुकेशन सिस्टम पर इम्रान हाश्मी की वायचीट इंडिया भी बन चुकी है लेकिन उसकी कहानी कुछ लगती अब चाहे दिल्ली हो, कोटा हो, गौालियर हो या बिहार हो सबी इसी कोशिच में लगे पड़े हैं कि एजुकेशन को गरीबों की पहुंसे इतना दूर कर दिया जाए कि वो कभी भी सपने में भी पढ़ने के बारे में सोच ना पाए दोस्तों मेरा मानना है कि हीरो वो नहीं होता दोस्तों इस फिल्म का ट्रेलर आज रिलीज हो चुका है और ट्रेलर बहुत ही शांदार है रितिक ने इस फिल्म में जितनी मैनत किया मुझे नहीं लगत किसी और फिल्म में की होगी गरीब आम आदमी वाला लुक बड़ा हुआ बजन बिहारी स्टाइल में बोच्पूरी के डायलोक्स बोलना ये सब चीज़े रितिक के लिए किसी चैलेंज से कम नहीं था लेकिन रितिक ना कर दिखाया ट्रेलर में दिखाया गया है कि एक ब्रिलियंट मैथमेटिशियन रितिक रोशा ने कोचिंग के काफी सारे बच्चों को पढ़ाता है लेकिन एक दिन रितिक को पता चलता है कि इस कोचिंग में तो एजुकेशन का धंदा चल रहा है फीश इतनी ज्यादा कर रखी कि गरीब अपने टेलेंटिर बच्चों को पढ़ा ही नहीं पा रहे हैं तब रितिक एक फैसला लेता है और अपना खुद का कोचिंग सेंटर खोलता है जो बिलकुल फ्री होता है उसके इस फैसले से शिक्षा का धंदा करने वाले लोग चिड़ चाते हैं और रितिक के लिए बहुत सारी मुश्किलें पैदा करते हैं हमारी राह में ऐसा बड़ा बड़ा गड़ा खोद दिये लेकिन यही वो सबसे बड़ी गलती कर दिये हमको साला चलांग लगाना सिखा दिये जब समय आएगा तो सबसे बड़ा और सबसे लंबा चलांग हम ही मारेंगे एक डायलॉग और भी है जो पोस्टर पर भी लिखा हुआ था अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा राजा वही बनेगा जो हकदार होगा खेर दोस्तों यह तो सिर्फ ट्रेलर है पिक्चर अभी बाकी है इस समय बॉली बुड में अच्छे-ची फिल्में बन रही है और सची कहानी पर बनी इस फिल्म को देखना तो बनता ही है फिल्म दोस्तों रिलीज हो रही है 12 जुलाई को और यह देखना बड़ा दिल्चस्प होगा कि यह फिल्म कितना बड़ा धमाका करती है आप इस बरे में क्या सोचते हैं अपनी राकमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए और नीचे जी राइट क्लॉक का सब्सक्राइब बटन और बैल आइकन दिख रहा है दोनों पर एक एक लिक जरूर कर दीजिए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और देखते रहिए मन्नू भाई